बीजेपी प्रत्यासी उपेन रदत्र शुकल के प्रचार में गोरखपुर आये पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष महेंदर नाथ पांडे ने गोरखपुर न्यू सम्मादाता से बात करते हुए कहा कि गोरखपुर और फूलपुर लोगसभा के उपचुनाव में समाजवादी पार्टी को बहुजन समाज पार्टी के द्वारा दिये गए समर्थन से भाजपा पर कोई असर नहीं पढ़ने वाला है दोनों दल यूपी में अपनी प्रासंगिक्ता खोचुके हैं जिस समाज को लुभाने के लिए सपा ने अपना प्रत्यासी उतारा है उस समाज के लोगों को अपने उपर चली गोलियां और अब तक याद है उसी समाज के लोग इन लोगों को करारा जवाब भी देंगे उपचुनाओं में दोनों सीचों पर बीजेपी का सत प्रतिशत पढ़त रहेगी गुरप न्यूस से बात करने के दौरान उन्होंने केंदर राज सरकार की उपलब्धियों के बारे में बताया दौरप जामादा भी दोड़केश के लोग सबा के प्रूप चुनाओं के पिचार अवियान के दिष्टी से इसमें हमारी पांटी के बहुत ही समर्पिक वर्सों के समर्पिक दाढ़ करता है अभी तक विबिन ने जिमवारियों को निभाते वे गुरकपूर जैसे बहुत को छेत्र के छेत्री अजेश के जिमवारी बनाए गया है, इनके और पार्टी के पक्स में पचार अभियार को प्याया है अब चुनाओ का एक वरूप होता है, लेकिन मैं जो मुख के बात कहना चाहता हूँ, मैं अपने आप सभी आधरणी पत्रकार भाईयों के साथ, मैं सभी शेत्री नए अध्यक्स रीट अपो धर्मेज सिंसाइखवाद जिसको मैंने अध्यक्स से गोशित किया, तो सुबकामना है और उसके साथ साथ आज प्रत्यक्स मेडिया में मैं इनके साथ पहरी बार उपस्तित्वा, उसलिए इसको बढ़ाई सुबकामना के साथ, सभी प्रदेश में अधिकारी और सभी चुनाओ देखने के लिए प्रदेश से आए लोगी, आप सबके भी जो पहला ये उप्चुनाओ है, जो उप्चुनाओ सौभागे का उप्रत्यक्स मेडिया, मैं इसे विशेश सब्द प्रयोग कर रहा है, ये सौभागे का उप्चुनाओ है, जो जानकारी मुताबिर लगातार आज बार उसके पुरू भी पीट के आधरणी, उसके मानता है जो पर ये लगातार यहां से, भारी मतों भारी लोग प्रेता सहिया, सामसद रहे, लेकिन मारे राष्टी नेत्रत्तु ने, उत्तर प्रलेश के भाजपा जन्वों ने और जन्ता ने, एक बार पुनर, योगी अधित्यनाजी के रूप में, गोरक्पूर, गोरक्च पीट, प्रदेश और देश के मुख्य, आकर्षण, चर्चा, साधिकार, गेंद्र के रूप के उबड़ा, और गोरक्पूर के इस सांसत को, यो स्वभाग्य प्राप्तुवा की देश के सबसे बड़े राज्य के मुख्यमंत्री के रूप में उन्हें जिम्मवारी दी गई, जिसे वो बखुवी प्रतिश्चा के साथ, इकास की देजी के साथ दिवा रहे हैं, इन परिश्चितियों में यहाँ उप्चुना हो रहा है, तो इसलिए मैंने का यह उप्चुना गोरक्पूर, संसदी छेटर के मद्दाताओं के सौभाग हिता हुए हैं, मेरा ऐसा मानना जो खबरें आ रही हैं, इसमें सोने में सौआगा हुआ है, कि एक वर्सों से समद्पित कार्शता कूँ, पार्टी ने, योगी जी ने, हम सब लोगे मिलके प्रत्यासी बनाया है, उसके अनुकूलता यह हैं, कि पिछले मत प्रस्टे से भी जादा मतों से जीत की हैं, प्रबल सम्मावनाओं से जुड़ा हुआ यह चुड़ाओं को प्रचार में है, गुर्णपूर के मद्दादा इस बात को अच्छी तरह महसूस कर रहे हैं, कि जहां केंडरी की सरकार में, सरकार में आते हैं, जिन चीजों को लोग भूल गए थे, जिस जमीनों के कर्णाइजिंग के तैयारिया शुरू हो गई थे, प्रटलाइजर की जमीन का, वो प्रटलाइजर एकभिनों प्रयोग करके देश की तीन अजग्रणी नवरकारियों, जिसके लिए योगी आदितनाज जी और पूर्वांचल के अनेक शांसर सदन में, लगातार आवाज बुलंत करते रहे लोग सभा के अंदर, और विविन नमंच ओपर, लेकिन पीछे के किसी सरकार ने इसमें कोई सार्थक पहल नहीं की, सहर समारिकें सरकार में एम्स की अस्थापना गोड़क पुएंगी, की वह एम्स, गोरक पुड़ी नहीं, पुर्वी उतर प्रदेश और पस्मी पिहार का, एक बहुत बड़ा स्वास्त उक्रम शुरू हुआ, राज में सरकार में आने के बाद, इसी के कल्पना में नहीं थी कि प्राइज चीनी में सुन हो लाएगा, और मात्र, अभी एक बरस से भी, लगबग 15 दिन के अवधी बाकी है, साड़ी 11 महीने के अल्प कारिकाल में, लगबग 600 करोड की विकास समबंदी पर योजना है, पीडरोडी, सिचाई, विवेन चेत्रों की केवल गुरतपूर, सस्थी चेत्र और उससे आजपास की लाकूर के बिली, इतने करोड, कर्पुलेशन, पत्रक द्वारा मीट में गया है, तो ये मोटा कर्पुलेशन लगब 600 करोड से जाला है, और अभी हाल में, जो बजट, घोसी तुगा है, जिसमें सबसे बड़ी परियोजना, पुर्वान्चल एक्सप्रेस वे, लगबग, स्टार्टिंग में ही 2000 करोड से अधिक की परियोजना, उसका संपूर्ण लाफ, पुर्वान्चल और गोरक पुर्षेत्र जो भाजपार का संध्राप को छठा छेत्र है, उसको मिलने के साथ साथ, उस एक्सप्रेस से गोरक पुर्षेत्र को पूरी तरह लिंक करने के लिए 500 करोड का एक लिंक एक्सप्रेस वे, परियोजना भी अपने आपने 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 आधरणी मोधीजी की जो सोच है, पुर्वी भारत एक विक्सित भारत के रूप्पे है, पुर्वी भारत का विकास पीछे की सरकारों ने नहीं किया, अटल जी की सरकार को छोड़के, और राजे में हमारी तीन सरकारें जब थी, कल्यार सिंग जी, स्वर्गी राम प्रकात गुप्त और राजना सिंग की, उस चबाने को छोड़के, सब ने नारे गड़े भासन दिये, जाती समीकर फिट किये, जो विक्स के लोगा चुना मैडान में हैं, लेकिन कोई उलेखनी चिंतन नहीं किया, आप कल ना कर सकते हैं कि माद साड़े ग्यारा महीने के कारकाल में, राज सरकार ने जो सवगातें दी हैं, और लगबद पौने चार साल के कारकाल में, किन सरकार ने जो सवगातें दी हैं, या अपने आप में, मोजी जी की परिकल्पना, अमिस्ता की रचना, और योगी जी का कुसल, कारगर कदम अपने आप पूर्वी भारत के विकास का जो एजेंडा है आज के आधुनिक यूग के सबसे बड़ी नेता देश और दुनिया के लिए उस एजेंडे को धार देने के लिए जब तक पूर्वी उत्तर देश को सम्तूर भारत के मुक्व बरावरी में नहीं लाए जाएगा विकास की कहानी पूरी नहीं होगी उस कहानी को समर्पिक या हमारा गुरत्पूर का चुनाव है हम विकास के मुद्दे पर लड़ रहे हैं और जनविश्वास विकास के मुद्दे पर खायम है उसका प्रतिफल कल के चुनाओं में पूरे देश में प्राप्त भूद है सेवेन सिस्टर स्टेच परोतर भारत में है इसमें कल के प्रतिफल के प्रॉक हम साथ सिस्टर राज हमारी पारटि की तेजन राज्यों सरकारों की कि लो को गोरह कोंद उंचुनाऊं कwest गॉलपुर कोंदा सो पूरी तरह से भारी मतों से वाधिता पाटी के प्रत्यासी में को जिना करके शरी उभेल सुडाजी वे रहा है और शरी नौसलेंस इतंग को हुन पुर में कि हमारी पार्टी और प्रदेश की सर्कार देश की सर्कार दर्जनता का उप्ला बढ़ाएंगी मेरा सब्रोसा है तुरी तरफ से आप सब को बोली की सुष्कामना है चल रही है अभी हुआ तुरी बात पूरी अब आपके सवारा हुआ हमारा वोत प्रसत और बढ़ेगा आने के लिए प्रत्यासी लाई उस समाज को उनके उपर चलाई गई गोलियों की कसक आज भी याद है और उसका जवाब वह जनता जो गोली के दर्द को छेल के सह जाती है उसे याद रखती है यह भारत है समय पर उसका करारा जवाब देती है और यह हूप चुनाव में वह लिए साथ समाज और तमाम ऐसे समाज के लोग पीडित हुए सपा की सरकार में उसका इतना कड़ा जवाब देंगे जिसका अंदाज सपा के अध्यर्चव उनकी अने लोग को नहीं होगा अध्यर्णा की बात पते जाने के यह साथ अपने आप में ऐसा बेमेल सार्थ है जिसमें कोई मेल की संभाव नहीं है और दोनों अपनी प्रासंगीता उत्तरप्रदेश की राजनीत में बहुत हो चुके हैं बहुत अत्तक कमज़र हुचे हैं भारती जनता पार्टी उसके स कोई प्रतिकूला असर नहीं पढ़ना है बल्कि मैं ऐसा मानता हूं कि इस तरह की जो थोड़ी सी चर्चाय आई है उससे भाजबाग मत आता वर्ग और दोने उत्सा से मत करेगा ताकि कोई कसल बागी नहीं इन्हें एक पुराने चेक अप के लिए जाना पड़ा समय सब्सक्राइब करेंग तबी आप किसी किसंग ऐसा नहों कभी कोई पुराने जोट अचानक वर्किंग प्रेसर से उसका धर्द भरता है उसके मेटगर चेक अप करा करके और ऐसे समय होली कितेवार में गह ताकि प सब्सक्राइब करेंगे लिए लेकिन किसी आनुचिक बात को भी स्विकार नहीं करेंगे